तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस नए वीडियो में। दोस्तों आप लोग का काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहा था कि आप जो है सो अपना कस्टमर का कौन सा ऐप से जो है सो मोबाइल रिचार्ज करते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बताऊंगा कि मैं जो है सो कौन सा ऐप को जो है सो मोबाइल रिचार्ज करने के लिए यूज करता हूं। और दोस्तों ये ऐप जो है सो मैं लगभग एक साल से यूज कर रहा हूँ। और दोस्तों आप भी जो है सो इससे रिचार्ज करके बिल्कुल आराम से जो है सो पैसा कमा सकते हैं। नहीं तो दोस्तों आप अगर अपने लिए जो है सो पर्सनल रिचार्ज करते हैं, अपना फैमिली मेम्बर का, दोस्त का या तो दोस्तों खुद का, तो आप लोग जो है सो फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम से करते हैं, जिसमें दोस्तों आपको दो से तीन रुपये जो है सो चार्जेस ऐसे ही कट जाता है। लेकिन दोस्तों इस ऐप में जो है सो मैं बताऊंगा, इसमें आपको चार्जेस कटेगा नहीं बल्कि कमीशन मिलेगा। तो दोस्तों अगर आप एक cyber cafe चलाते हैं या तो कोई भी दुकान चलाते हैं दोस्तों, और आप चाहते हैं कि कस्टमर का रिचार्ज हम इस ऐप से करें, तो दोस्तों ये ऐप जो है सो आपके लिए जो है सो बिल्कुल परफेक्ट जो है सो रहेगा। तो चलिए दोस्तों मैं आज की इस वीडियो में बताऊंगा कि मैं कौन सा ऐप को यूज करता हूं। तो यहाँ से देख सकते हैं दोस्तों, मैं यहाँ से अपना मोबाइल स्क्रीन को ओपन कर लिया हूँ और यहाँ पे देख सकते हैं मैं इस वाले ऐप को ओपन कर ले रहा हूँ, जिससे दोस्तों मैं कस्टमर का जो है सो मोबाइल रिचार्ज करता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों मैंने कुछ ऐप को इस तरह ओपन किया और उस, इसका इंटरफेस कुछ इस तरह से यहाँ पे देखने को मिल रहा है। लेकिन दोस्तों मैं वीडियो से पहले आप लोग को बताना चाहता हूँ कि दोस्तों ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ ये दोस्तों मैं पर्सनल ऐप यूज किया हूँ। हमको मालूम है दोस्तों कि इसका सर्विस कैसा है और इसमें कितना कमीशन मिलता है, तो ही दोस्तों मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। और दोस्तों ये वीडियो बिल्कुल भी स्पॉन्सरशिप वीडियो नहीं है। आप लोग सोचेंगे कि इस ऐप वाले हमको पैसा दिया है और हम इसका वीडियो जो है सो बना रहे हैं, लेकिन दोस्तों ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये वीडियो कोई भी प्रमोशन वीडियो या स्पॉन्सरशिप वीडियो नहीं है। तो दोस्तों मैं पहले ही आपको बता दिया। उसके बाद दोस्तों यहाँ से कैसे रिचार्ज होता है, किसमें किस, कैसे जो है सो वॉलेट में बैलेंस ऐड होता है और कैसे जो है सो कमीशन मिलता है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले देख सकते हैं दोस्तों, मैं चलिए प्रूफ दिखाता हूँ कि मैं जो है सो यहाँ से कितना कस्टमर का जो है सो रिचार्ज करता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो है सो दोस्तों यहाँ पे यहाँ लीड जेर है दोस्तों, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारा जो है सो देख सकते हैं फ्रॉम टू। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे डेट डालने के लिए आ रहा है। यहाँ पे हम डेट डाल के जो है सो अपना जो भी हम रिचार्ज किए हैं उसका हिस्ट्री जो है सो देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ से हम चलिए अब ये टोटल जो है सो दिसंबर महीना में हम जो है सो कितना रिचार्ज किए हैं उसी का दोस्तों हम यहाँ डेटा निकाल लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक दिसंबर से लेके दोस्तों और मैंने जो है सो लगभग अट्ठाईस दिसंबर तक का जो है सो डेटा मैं निकाल रहा हूँ और यहाँ से मैं ओके कर दिया हूँ। और जैसे ही दोस्तों हम यहाँ पे ओके करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला सर्च वाला आइकन दिया है और दोस्तों हम इसमें क्लिक करेंगे।
और दोस्तों जैसे ही हम जो है सो सर्च पे क्लिक करेंगे तो हमारा जितना भी रिचार्ज हुआ है वो दोस्तों सभी हिस्ट्री यहाँ पे दिखने लगेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों आज मैंने जो है सो यहाँ पे एक रिचार्ज किया हूँ दोस्तों, कितना का रिचार्ज किया हूँ दोस्तों मैं यहाँ पे जो है सो उनतीस रुपया का जो है सो रिचार्ज किया हूँ। लेकिन दोस्तों इसमें हमको काफ़ी काफ़ी कम जो है सो कमीशन मिला है। तो चलिए दोस्तों हम इसको हटाते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मैंने कल एक दो चालीस रुपया का जो है सो रिचार्ज किया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे हमको टोटल कमीशन मिला है पाँच रुपया अट्ठाईस पैसा, लगभग दोस्तों पाँच रुपया पच्चीस पैसा हमको कमीशन यहाँ पे मिला है। उसी तरह से दोस्तों यहाँ पे हम एक और रिचार्ज किए थे जो कि दोस्तों 155 का रिचार्ज था और उसमें हमको तीन रुपया इकतालीस पैसा जो है सो कमीशन मिला है। उसी तरह से दोस्तों यहाँ से देख सकते हैं मैं काफ़ी सारा रिचार्ज जो है सो किया हूँ। दोस्तों मैं पूरा दिखाऊंगा तो काफ़ी लंबा वीडियो हो जाएगा, इसलिए आप लोग यहाँ से मैं स्क्रॉल करते जाता हूँ, आप लोग देखते जाइए कि मैं कितना रिचार्ज जो है सो इस ऐप से मैं करता हूँ। अभी दोस्तों मैं चलिए और आगे आपको बताता हूँ कि इससे रिचार्ज कैसे होता है और वॉलेट में हम बैलेंस कैसे ऐड करेंगे। और दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको ये भी बताऊंगा दोस्तों कि इसका आईडी और पासवर्ड कैसे बनाना है बिल्कुल फ्री में। दोस्तों आपको एक भी पैसा यहाँ पे नहीं देना है, बिल्कुल फ्री में दोस्तों मैं आईडी बताऊंगा कि कैसे आपको बनाना है। तो चलिए यहाँ से हम बैक आते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं हम इस ऐप के जो है सो होम स्क्रीन पे आ गए हैं और दोस्तों यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा फंक्शन दिया हुआ है, जैसे कि दोस्तों इसमें मोबाइल रिचार्ज आप कर सकते हैं। यहाँ से देख सकते हैं ये है मोबाइल रिचार्ज। यहाँ से दोस्तों आप मोबाइल रिचार्ज भी कर सकते हैं, यहाँ से आप डीटीएच रिचार्ज कर सकते हैं, यहाँ से दोस्तों आप इलेक्ट्रिसिटी का बिल भर सकते हैं, गैस का बिल भर सकते हैं और दोस्तों यहाँ से फास्टैग वगैरह का भी रिचार्ज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की हम बात करेंगे वो हमारा टॉपिक है मोबाइल रिचार्ज। उसके बाद दोस्तों सबसे पहले आपको कैसे जो है सो रिचार्ज करना है वो यहाँ पे देख लीजिए। तो सबसे पहले दोस्तों अभी देख सकते हैं यहाँ पे हमारा जो ये वॉलेट है और दोस्तों हमारा वॉलेट में अभी एक रुपया से ऊपर लगभग पैसा है, मतलब दोस्तों एक रुपया जो है सो और उनहत्तर पैसा यहाँ पे हमारा वॉलेट में अभी है। अभी दोस्तों हम सबसे पहले इसमें जो है सो पैसा ऐड करेंगे, उसके बाद आपको रिचार्ज करके दिखाएंगे। तो चलिए दोस्तों यहाँ से हम पैसा को ऐड कर लेते हैं। तो पैसा ऐड करने के लिए दोस्तों यहाँ पे जो है सो सबसे पहले यहाँ देख सकते हैं ऐड लिखा हुआ है, इसमें हम क्लिक करेंगे। और दोस्तों जैसे ही हम यहाँ पे ऐड में क्लिक करेंगे तो हमारा कुछ इस तरह से ऑप्शन आएगा। उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पे यूपीआई में क्लिक करेंगे और यूपीआई में क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे अमाउंट ऐड करना है कि हमको कितना का रिचार्ज करना है। तो दोस्तों अभी हमको एक वन सेवेंटी नाइन रुपया का जो है सो रिचार्ज करना है। और दोस्तों मेरा बैलेंस जो है सो अभी यहाँ पे एक रुपया मतलब पहले से है। तो यहाँ पे दोस्तों मैं वन सेवेंटी एट जो है सो इसमें ऐड और कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों मैं यहाँ से जो है सो ऐड बैलेंस में क्लिक करूँगा। तो दोस्तों यहाँ पे जो है सो बैलेंस जो है सो यहाँ पे ऐड करने के लिए आपको आपके पास जो है सो काफ़ी सारे ऑप्शन आएगा कि आप पेटीएम, फ़ोनपे, गूगल पे आप जो भी यूज करते हैं दोस्तों उससे जो है सो आप यहाँ पे वॉलेट में अपना रिचार्ज कर लीजिएगा। तो दोस्तों मैं यहाँ से पेटीएम में करता हूँ और यहाँ से दोस्तों मैं अपना जो है सो आईडी पासवर्ड और दोस्तों यहाँ से हम जो है सो पासवर्ड डाल के और अपना जो है सो पेमेंट कर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने जो है सो पेमेंट यहाँ पे कर दिया है। अभी दोस्तों ये हमारा पेड देख सकते हैं सक्सेसफुली हो गया वन सेवेंटी एट रुपया। उसके बाद दोस्तों हम यहाँ से इसको ओके कर देंगे और ओके करने के बाद दोस्तों यहाँ से हम बैक आ जाएंगे।
तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों हमारा वॉलेट में अभी वन सेवेंटी नाइन रुपीज़ हो गया। अभी दोस्तों हम रिचार्ज करने के लिए जो है सो यहाँ पे देख सकते हैं मोबाइल का ऑप्शन है। तो यहाँ से दोस्तों हम मोबाइल में क्लिक करेंगे और मोबाइल में क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे मोबाइल नंबर हम डालेंगे। तो चलिए यहाँ से हम मोबाइल नंबर को डाल लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ से हम मोबाइल नंबर को डाल लिए। दोस्तों ये वीडियो थोड़ा लंबा होगा, लेकिन आपको दोस्तों पूरा अच्छे तरीके से समझाया जाएगा ताकि दोस्तों आप जो है सो कोई भी गलती नहीं करेंगे, क्योंकि दोस्तों काफ़ी ऐप जो होता है वो फ्रॉड करके हम लोग के साथ चला जाता है दुकान वाले के साथ। लेकिन दोस्तों आप लोग के साथ ऐसा नहीं होगा, क्योंकि दोस्तों मैं आप लोग को हर चीज़ में अवेयर करता हूँ और दोस्तों मैं इसमें भी अवेयर करूँगा कि आप जितना का रिचार्ज करेंगे दोस्तों उतना ही पैसा आपको ऐड करना है, आपको वॉलेट में पैसा नहीं रखना है। क्योंकि दोस्तों ये सब जितना भी एप्लीकेशन होता है वो थर्ड पार्टी के एप्लीकेशन होता है, आपका कभी भी पैसा जो है सो डूब सकता है। इसलिए दोस्तों आपको जितना रिचार्ज करना रहेगा उतना ही आप इसमें ऐड कीजिए। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं सबसे पहले आपको मोबाइल नंबर डालना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से अगर आपके पास कॉन्टैक्ट में अगर सेव नंबर है तो यहाँ से जो है सो आप नंबर डायरेक्ट भी निकाल सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों यहाँ से जो है सो ऑपरेटर सेलेक्ट करना है कि कौन सा सिम कार्ड है, Airtel, B S N L, Jio, Vodafone Idea. तो यहाँ पे दोस्तों एयरटेल जो है सो हमारा ऑटोमेटिक आ गया। उसके बाद दोस्तों हम यहाँ से अमाउंट डालेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं मैं वन सेवेंटी नाइन का रिचार्ज कर रहा हूँ। और दोस्तों यहाँ से आप प्लान्स भी वगैरह भी देख सकते हैं। और यहाँ से हम जो है सो प्रोसेड टू रिचार्ज में क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों हमारा, हमारे पास यहाँ पे नंबर जो है सो पूरा शो हो जाएगा और कौन सा कंपनी है और कितने का रिचार्ज हो रहा है। दोस्तों ये आपको कस्टमर को एक बार दिखाना है और उसको नंबर मिलाने के लिए खुद से बोलना है। तो दोस्तों वो बोलेगा हाँ नंबर सही है, तो भी तो ही दोस्तों आपको जो है सो कंटिन्यू पे क्लिक करना है, नहीं तो दोस्तों आप उसको कैंसिल कर दीजिएगा और नंबर से फिर से डाल के आपको ट्राई कीजिएगा। तो चलिए यहाँ से मेरा नंबर सही है तो हम यहाँ से कंटिन्यू पे क्लिक कर देते हैं। और जैसे ही दोस्तों हम इसमें कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, ये दोस्तों थोड़ा सा प्रोसेसिंग होगा और यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो है सो रिचार्ज जो है सो सक्सेसफुली जो है सो हो गया और यहाँ से हमारा ऑपरेटर आईडी भी आ गया है। अभी दोस्तों हम इसमें क्या करेंगे, यहाँ से ओके कर देंगे। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों हमारा वॉलेट में जो है सो अभी चार रुपया लगभग पैसा जो है सो यहाँ पे आ गया है। दोस्तों ये जो अभी हम रिचार्ज किए हैं उसका कमीशन मिला हमको दोस्तों यहाँ पे चार रुपया का जो है सो इस रिचार्ज में जो है सो प्रॉफिट हुआ। और दोस्तों अगर आप और ज़्यादा का रिचार्ज करते हैं तो आपको जो है सो और ज़्यादा भी प्रॉफिट होगा। तो यहाँ पे दोस्तों कभी-कभी ऐसा होता है कि रिचार्ज जो है सो यहाँ से सक्सेस हो जाता है, या तो दोस्तों अगर पेंडिंग में दिखा देगा तो आपको यहाँ पे ट्रांजैक्शन में जाना है। और दोस्तों अगर यहाँ पे जो है सो आपका रिचार्ज सक्सेस दिखा रहा है और कभी-कभी जो है सो कस्टमर का मोबाइल में जो है सो रिचार्ज नहीं जाता है, तो दोस्तों आपको क्या करना है, मतलब समझ लीजिए उस समय आपका जो है सो रिचार्ज जो है सो फेल्ड हो जाता है। फिर दोस्तों यहाँ से आपको कंप्लीट में क्लिक करना है और प्रोसीड टू कंप्लीट में जो है सो क्लिक कर देना है। तो दोस्तों ये हमारा रिचार्ज जो है सो सक्सेसफुली हो गया, इसलिए मैं नहीं कर रहा हूँ। लेकिन दोस्तों अगर ये कभी-कभी अटक जाएगा तो यहाँ से प्रोसीड टू कंप्लीट में कीजिएगा तो आपका जो है सो कंप्लेंट जो है सो सबमिट हो जाएगा और वहाँ से जो है सो कंपनी जो है सो आपका पैसा जो है सो आपके वॉलेट में फिर रिफ़ंड कर देगा। उसके बाद दोस्तों अभी चलिए मैंने आपको बता दिया कि रिचार्ज जो है सो कैसे किया जाता है। अब दोस्तों हम बात करते हैं कि इस ऐप में जो है सो आपको आईडी कैसे बनाना है। तो आईडी बनाने के लिए दोस्तों सबसे पहले आप अपना मोबाइल का प्ले स्टोर खोल लीजिएगा और सर्च में दोस्तों आपको सर्च करना है Recharge Commission App, या तो दोस्तों इस ऐप का जो है सो लिंक मैं अपने वीडियो के इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, तो वहाँ से आप डायरेक्ट क्लिक करके जो है सो यहाँ से इस ऐप में आ सकते हैं। और दोस्तों आप इसको जो है सो ओपन कर, मतलब दोस्तों आप इसको लिंक को ओपन करने के बाद दोस्तों आप इसको इंस्टॉल कर लीजिएगा अपने मोबाइल पे। और इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे आना है। देख सकते हैं दोस्तों सबसे पहले जो है सो आपको साइन अप कैसे करना है, तो यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारा जो है सो साइन अप का पेज है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको सबसे ऊपर में जो है सो यहाँ पे देख सकते हैं आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है। उसके बाद दोस्तों मोबाइल नंबर डालने के बाद यहाँ से आप अपना जीमेल आईडी डाल दीजिएगा। और जीमेल आईडी डालने के बाद दोस्तों यहाँ से आपको पासवर्ड एक बना लेना है। तो दोस्तों आप कोई भी एक पासवर्ड बना सकते हैं। और यहाँ से दोस्तों ये वाला जो है सो कंफर्म पासवर्ड जो आप ऊपर डालेंगे वही आपको नीचे डालना है। और दोस्तों यहाँ से आपको दिखेगा Referral Code. तो Referral Code में दोस्तों आपको जो है सो मैं ये वाला जो रेफरल दे रहा हूँ दोस्तों यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन में दिख रहा होगा, मैं दोस्तों डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा। और यहाँ से आप देख सकते हैं यहाँ पे डिस्प्ले पे दिख रहा हो दोस्तों same to same referral code जो है सो आपको ये वाला यहाँ पे डाल देना है। दोस्तों आप Referral Code अगर आप मेरा यूज करेंगे दोस्तों तो उसमें जो है सो हमको भी कुछ जो है सो यहाँ से कमीशन मिल जाएगा जब आप रिचार्ज करेंगे। तो दोस्तों आप यहाँ से Referral Code इसलिए आप मेरा वाला ही यूज कीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आप जो है सो Referral Code डाल देंगे, फिर आपको रजिस्टर कर लेना है। और रजिस्टर करने के बाद दोस्तों यहाँ से आपके मोबाइल नंबर में एक ओटीपी जाएगा, तो उस ओटीपी को यहाँ पे आप डाल दीजिएगा और आपको सबमिट कर देना है। और जैसे ही दोस्तों आप सबमिट करेंगे तो आपका जो है सो इस तरह से डैशबोर्ड जो है सो खुल के आ जाएगा और आपका समझ लीजिए कि आईडी बन के रेडी हो जाएगा। और दोस्तों आप कस्टमर का रिचार्ज करके जो है सो अच्छा खासा पैसा कमीशन के रूप में कमा सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको काफ़ी कुछ जो है सो सीखने को मिला। और दोस्तों इस ऐप का जो है सो हेल्प डेस्क है, मतलब हेल्प सेंटर है दोस्तों, यहाँ पे व्हाट्सअप में आइकन में क्लिक करेंगे तो आप सीधा जो है इनके व्हाट्सअप नंबर में विजिट कर जाएंगे, तो वहाँ से दोस्तों आप और भी ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं। दोस्तों मैं एक बार और बताना चाहता हूँ, ये कोई प्रमोशन वीडियो नहीं था, ये सिर्फ दोस्तों वीडियो एजुकेशनल के पर्पज़ से बनाया गया था। तो कोई भी आप जो है रिचार्ज करते हैं या तो वॉलेट में पैसा वो डालते हैं तो दोस्तों वो आप अपना रिस्क पे करते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.